कि नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का ओलान एड़ावर स्टुडी चैनल पर कॉफिस दोस्तों आप सभी के बीचार जो लेटिस अप्डेट के साथ में इस वीडियों दोस्तों बात करेंगे SBI में अगर बात करें 8500 पर आविदन के बारे में बंपर भरती को लेकर 37349 पर निफ्ती के बारे में साथ में अगर देखें काउंसलिंग और शार्सना आदेश को लेकर अच्छी कवर देखने के लिए मिल दिए प्रात्मी को जूनियर सिच्छक भरती के नया आयूग तेयार है वहीं यूपी टपल सी से अगर बात करें पीटी और साथ में 40 ज़ा भरती के शार्शना आदेश को लेकर ही बात करेंगे तो बनवाबन सारी अपडेट हम कवर करते हैं चली दोसों वीडियो शुरू करते हैं S.B.I.P.O. एक्जाम में अब कुछी दिन बचें इस टाइम को भरपूर फायदा उठाएं और टेस्स के साथ प्रपेशन को करें पूरा आपकी प्रपेशन को मजबूत करने के लिए अनकेडमी के टॉप एजुकेटर्स अंकुस लांबा आशिश अहुगा और निमिशा बंसल में आपके लिए लेकर आए हैं बेस्ट फ्री टेस्ट इस फॉर एजबी आई पी ओ पी लिम्स जिसमें होंगे रीजनिंग क्वांटिटी एप्टिटूड और साथ में इंग्लिस के टेस्ट और साथ में किया जाएगा उनका एनलाइस यह टेस्ट इस टार्ट हो रही है 29 नवंबर से बो भी बिलकुल फ्र लिंक बीडीयो की डिस्क्रिपशन में है आज escr 시 and roll करें और ट्रेक करें अपनी प्राप करें अपने एक्जाम को सब्सक्राइब करें अगर बात करें तीन वर्षी आप सभी को देखने के लिए मिलेंगे अगर बात करें पात्ताओं को लेकर तो गैजुएशन के साथ में अन्य जो निर्दाहित पात्ता हैं वह आप सभी के पास में होनी चाहिए शुल्क के बारे में यहां जानकाई दीगे 300 रुपे देखने के लिए मिलेगा जो कि अधर के वाले अभ्याथियों के लिए होगा जो भी जानकाई होगी आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी परिश्या कि अगर बात के जनवाई बैंक की कसोड़ी पर ख़रा उतरने के बाद कंफर्म होगी आप सब्सक्राइब के लिए आप सब्सक्राइब के पूछे जाएंगे और सब्सक्राइब होंगे जिसके आपको एक एक नमबर देखने के लिए ठीक है उसी कर्म में इनमें सामाने और अर्थ जगत के पच्चीस परसन आपको देखने के लिए मिलेंगे तो ऐसे में आप लोग आवेदन कर सकते हैं पीयों के चैनित को देनी होगी दो लाकी सिकुर्टी भी आप सब ने हैं जाता जानकरी आप से ओविशल वेबसाइट पर जाईए नौटिफिकेशन को डाउनलोड करिए और कोई दिक्कत आए तो कमेंट करें के पूछ लीजिए वहीं दूसी तब बात करें सहती सा 349 शात्रों के निक्ति के बारे में साथ में जैसा कि आप सभी को ता है आ मार्धियम से जानकरी ना देना कई ने कर इस बात के संग्यत देता है कि आपकी जो काम में वो चल रहा है लेकिन कहा तक पहुंचा है इसके बाहना नहीं चाहते हैं तो और कि आख में mine क्योंकि जब तक सासना आदेश जादी नहीं हो जाता तब तक कागजी तोर पे आपकी जो प्रकिया है वो शुरू नहीं होगी चाहिए NIC आपकी चेन सूची पहले से बना ले या फिर आपका जो कारेकम उतियार कर ले लेकिन जब तक स्रासना आधेस जारी नहीं हो जाता है तब तक आप लोगों को यहां पर इंतजार कहना पड़ेगा लेकिन ऐसे में जो 37 लेकिन बिवागी सूत्यों की माने तो उनका कहना है कि सुमबार से आपकी जो प्रकिया वो शुरू करती चाहेगी हाला कि ऐसा सिच्छा मंती जी की तरब से भी कहा गया था कि कॉपी मिलती है आपका जो प्रोसर्स है वो शुरू हो जाएगा सियर्टी पे काम भी जारी है कल एक मीटिंग भी देखने के लिए मिली दी लेकिन मीटिंगे वाद उम्हीदे ऐसी थी कि सास नाया देंच जारी जारी एग है लेकिन अभी तक शास नायदिष जारी नहीं भुए है ऑसी जो आपका जो सास नादे से जारी हो सकता है मीटिंग के बाद काफी जो सकात्मिक चीज़ें वो देखने के लिए मिली है तो 37349 शार्थ एक वाफिर से अपनी मांगों को लेकर सड़कों पर उतर सकते क्योंकि लगाता है अब्रतियों के माध्यम से अधिकाई जानकाई नहीं दे हैं तो इसी के वारे में 37349 शार्थों को लेकर आगावी समय में आपको ये भी चीज़ें देखने के लिए मिल सकती है लेकिन अभी तक जो जानकाई मिली है उसके माध्यम जो यह है कि 24 ताइक से आपका जो प्रोशेश वो शुरू होगा चैन स है तो यह तो दोस्तों बात जो आती आप सब्सक्राइब के अगर नहीं मिलेंगे तो आगामी समय में क्या होगा वह भी आपको बता दिया है लेकिन यहां पर अच्छी ख़बर देखने के लिए जिसा कि आप सभी को पता ही है आगामी समय के अंदर प्राइमरी और साथ में जूनियर सिच्छक भरती आप सभी को देखने के लिए मिलेगी कब आएगी यूपी टैट के बाद आएगी लेकिन ऐसे में आप सभी को यह भी बता है कि जब आपकी भरती आने वाली है उससे पहले आपको काफी चीज़ें यहां पर देखने के लिए मिलेंगी जब तक ग्यापने वो जादी नहीं होगा ऐसा कहीने की आयूक की तरफ से भी कहा गया था और साथ में आप सभी को पता है कि सरकार दो फैसला लिया ही है कि जितने भी भरतियां सिच्छक भरती देखने के लिए मिलेंगी वो नए सिच्छा सेवा चैन आयूक के माध्यम से करवाई जाएंगी तो उसी कब में प्रदेश में बेसिक माधिमिक सिच्छा को लेकर साथ में उच्छ सिच्छा विवाग के साहितर प्राफ्त संस्तानों में सिच्छकों की भरती के लिए गटित होने वाले उत्तर विद्व सिच्छा सेवा चैन आयूक का मसोदा तैयार हो गया सास सिच्छा विवाग में सायत अब्राफ्त माहा विद्विद्यालें के लिए सिच्छकों की भरती के लिए आयूक की जरिये ही आप सुभी को देखने के लिए मिलेंगी इसमें एक अध्यश होंगे साथ से आठ आठ आपको सदर सन्यूक्त करना चाहिए जाना है जहां पर प्रूबात में आयोक कर जो घठने किया जा सकता है फिर से निकाली जाएगी पंदेहजा सिच्छकों की बरती जैसा कि आप लोग नीचे देख पाए इसके बारे में भी जानकाई दी गई है जो कि आप सभी को पता टीजीटी पीजीटी की है लेकिन सबसे अच्छी बात य मैं यह साथ में जूनियोस अच्छक बरती देखने के लिए मिल सकती है बड़ी रहात होगी उन सभी अभ्यति के लिए जो काफी लंबे समय से इन दोनों बरतियों को लेकर इंतजार दो कर रहें लेकिन कहीं नए आयोके ना बनने की वज़ेसे आपको जो भरती है वो देख से रुकी है तो कोई प्रती नहीं करवा पारा है अभी आगड़े सामने देखने के लिए मिले थे प्रती की बज़ेसे लगबग 35,000 पदों की अधियाचन रुके हुए हैं अगर उनके नए अधियाचन लिए जाए तो संख्या 40,000 से भी जादा रह सकती है और उन सभी बरत पताई दिया था कि मुख्यमंती सर की तरफ से यहां पर जो मंजूरी वो दे दी गई है शुक बार को इसके बारे में जो सास नाधिस है वह भी जारी कर दिया गया है जैसी लिकित में इनको सास नाधिस मिलेगा यूपिटपिलर सी को उसके बार से आपकी जो प्रकिया वह है तो आगामी समय के अंदर जैसी पीटी होगा उसके बाद में चालीस जार भरती भी आप सभी को देखने के लिए मिलेगी तो सिंपल शब्दों में अगर हम कहें तो पीटी की बज़ेसी चालीस जर जो पदों की बढ़तियां है वो रुकी पड़ी है और ऐसे में जो सब्सक्राइब करने वाला है आप लोगों क्या लगता है आप कितना सहीमत है पीटी को लेकर कमेंट करके अवश्य बताएं जिससे कि आवगामी समय के अंदर इसके वारे में आपके सामने चीज़ें रखी जाएंगी वीडियो को लाइक हो शेकर न भूलें सब्सक्राइब थैंक यू थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो